हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Khandani Bagicha में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि जब भी ताकत की बात होती है तो उनमें से घोड़े का नाम भी ज़रूर लिया जाता है, अर्थात हार्स का नाम लिया जाता है, क्योंकि घोड़ा हमारा इतिहास रहा है और इतिहास में घोड़े ने बहुत ही उछल कूद मचाया है। आप जानते हैं कि महाराणा प्रताप का घोड़ा चेतक बहुत ही नामी गिरामी था, हवा से बातें करता था, बहुत तेज़ दौड़ता था और उसके अंदर बहुत सारी ताकतें थीं। अगर हम इंसान की लाइफ में आ जाएं तो दोस्तों घोड़ा क्या खाता है? आप सभी जानते हैं कि घोड़ा चना खाता है। तो दोस्तों आज मैं एक ऐसी वीडियो लेकर आया हूं जो चना नहीं बल्कि चने का बाप है। अगर आप इसकी एक खुराक ले लेंगे तो आपको 746 वाट की ताकत मिलेगी, अर्थात आपको एक अश्व शक्ति की ताकत मिलेगी, अर्थात एक हार्स पावर की ताकत मिलेगी। तो दोस्तों प्रकृति के खजाने में बहुत सारे रहस्य छिपे हुए हैं, बस हमें उन रहस्यों का उद्घाटन करना है। तो आइए हम आपको बताते हैं कि चने का बाप, जिसका नाम है गोखरू। गोखरू आप जैसा कि यहाँ चित्र में देख पा रहे हैं, तीन तरफ कांटे हैं, समोसे जैसी आकृति वाला जो है यह पौधा, इसकी पत्तियां आप देख पा रहे हैं, इसकी पत्तियां चने के जैसी होती हैं और फल जैसे समोसा होता है, समोसे के जैसा ग्रीन कलर का फल होता है। दोस्तों यह बहुत ही ताकतवर है। आइए हम आपको इसके औषधि गुणों के बारे में बताते हैं। दोस्तों बताना चाहूँगा कि कई जंगली पौधे हमारे घर के आसपास या घर के गार्डन में ही नज़र आ जाते हैं, जिनमें गोखरू का पौधा भी है। यह जंगली पौधों की तरह ही दिखता है, जिसमें पीले रंग के छोटे फूल खिलते हैं और जिसका फल कांटे की तरह होता है। इसका वैज्ञानिक नाम ट्रिबुलस टेरेस्ट्रिस है, इस नाम से यह जाना जाता है। इसे गोखरू या गुड़खुल और गोक्षुर के नाम से भी इसे जाना जाता है। दोस्तों आज मैं आपको बताने चल रहा हूं कि आप इस गोखरू का उपयोग कैसे करेंगे और इसके क्या फ़ायदे ले सकते हैं। लेकिन अगर आपने लापरवाही बरत दिया तो इसका सेवन करने से कुछ नुकसान भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इसके बारे में अधिक जानें, इसके पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को इसलिए प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों बताना चाहूँगा कि गोखरू जो है स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक है और इसके फ़ायदे क्या हैं ये मैं आपको बता दूं। सबसे पहले तो आप जान लीजिए खिलाड़ियों के लिए फ़ायदेमंद। अगर कोई प्लेयर है, प्लेयर है, खिलाड़ी है, जिम्नास्ट है तो उसके लिए एथलीट है तो उसके लिए इसका क्या फ़ायदा है? गोखरू का सबसे बड़ा फ़ायदा खिलाड़ियों के लिए माना जाता है। दरअसल गोखरू में इम्यूनो मॉड्यूलेटरी व एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। साथ ही गोखरू को शारीरिक क्षमता बढ़ाने में प्रभावी माना गया है। गोखरू का सेवन खिलाड़ियों को हृदय संबंधी समस्याओं से भी बचाकर रख सकता है। विशेषज्ञों के द्वारा किए गए अध्ययन में देखा गया है कि गोखरू का सेवन शारीरिक क्षमता बढ़ाने, खासकर वजन उठाने वाले खिलाड़ियों में सक्रिय भूमिका निभा सकता है। दोस्तों, अगर किसी भी प्रकार का सीने में अगर दर्द रहता है, अगर सीने में दर्द शुरू हो जाए तो सांस लेना तक मुश्किल हो जाता है, लेकिन घबराइए नहीं, क्योंकि गोखरू यहाँ भी लाभदायक हो सकता है। एक वैज्ञानिक शोध के जरिए माना गया है कि गोखरू का उपयोग फुलनेस इन the chest अर्थात सीने का सिकुड़ना और दर्द की समस्या से राहत दिला सकता है। दोस्तों, अगर किसी भी प्रकार का एक्जिमा है, एक्जिमा की बीमारी है, एक्जिमा को एटॉपिक डर्मेटाइटिस के नाम से भी जाना जाता है। इस स्थिति में त्वचा पर खुजली होती है और घाव भी हो सकते हैं। गोखरू का उपयोग इस समस्या से भी राहत दिलाने के काम आ सकता है। एक्जिमा एक इन्फ्लेमेटरी त्वचा समस्या की श्रेणी में आता है, जबकि गोखरू के फल में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाया जाता है, जो एक्जिमा के खतरे को कम कर सकता है। एक वैज्ञानिक अध्ययन के अनुसार गोखरू के फल एक्जिमा से प्रभावित त्वचा को ठीक करने का काम करता है। इरेक्टल डिसफंक्शन, दोस्तों पुरुषों में यह बीमारी अक्सर पाई जाती है, क्योंकि पुरुष वर्ग विभिन्न प्रकार की चिंताओं, डिप्रेशन, विचारों से ग्रस्त रहते हैं। इस वजह से यह बीमारी पुरुषों में पाई जाती है, जिसे कहते हैं इरेक्टल डिसफंक्शन। तो दोस्तों, कुछ पुरुषों में इरेक्टल डिसफंक्शन की समस्या होती है। इस समस्या से पीड़ित पुरुषों को यौन संबंध बनाते समय परेशानी होती है। विशेषज्ञों के द्वारा किए गए एक शोध के अनुसार यह देखा गया कि गोखरू का उपयोग करने से यह शरीर में टेस्टोस्टेरोन के स्तर में वृद्धि कर सकता है, जो पुरुषों के लिंग को सक्रिय करने में मदद कर सकता है।
इनफर्टिलिटी, जिसे कहते हैं दोस्तों बांझपन या नपुंसकता। इनफर्टिलिटी ऐसी समस्या है जिसमें महिला गर्भ नहीं धारण कर पाती। गोखरू के फायदे को ध्यान में रखते हुए इसका पारंपरिक औषधि के रूप में भी सेवन किया जाता रहा है। एक वैज्ञानिक अध्ययन में बताया गया है कि गोखरू के फल में ऐसा गुण पाया जाता है जिसके सामान्य सेवन से ही हार्मोन के स्तर में बढ़ोतरी हो सकती है। शोध के अनुसार यह ल्यूटनाइजिंग हार्मोन और गोनैडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन को बढ़ाकर टेस्टोस्टेरोन को बढ़ा सकता है। यह हार्मोन प्रजनन क्षमता को सुधारने के प्रभावी रूप से कार्य कर सकता है। दोस्तों, बताना चाहूँगा कि टेस्टोस्टेरोन मुख्य रूप से पुरुषों में पाया जाने वाला हार्मोन है, जो महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा कम मात्रा में पाया जाता है। इसके स्तर पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि टेस्टोस्टेरोन का बढ़ा हुआ स्तर महिलाओं के लिए हानिकारक हो सकता है। यौन समस्याएँ, जैसा कि आप, जैसा कि अभी आपको हमने बताया कि गोखरू का सामान्य सेवन ल्यूटनाइजिंग हार्मोन और गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन को बढ़ाकर टेस्टोस्टेरोन को बढ़ा सकता है। इससे इनफर्टिलिटी की समस्या खत्म हो सकती है। इसके अतिरिक्त यह हार्मोन लिबिडो यानी यौन क्रिया की क्षमता और इच्छा शक्ति को बढ़ाने का काम भी कर सकता है, जिससे यौन समस्याओं को काफ़ी हद तक ठीक किया जा सकता है। एक वैज्ञानिक रिसर्च में पाया गया है कि यौन संतुष्टि क्षमता के लिए गोखरू का सेवन फायदेमंद साबित हो सकता है। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, दोस्तों जिसे आप यूटीआई के नाम से जानते हैं, यह पुरुषों और महिलाओं दोनों में हो सकता है, दोनों की बीमारी हो सकती है यूरिन ट्रैक्ट में infection. Urinary tract infection UTI urinary क्रिया को संपन्न करने वाले किसी भी अंग से जुड़ा हो सकता है। गोखरू का गुण यूरिनरी क्रिया में हो रही परेशानी को ठीक कर सकता है। इसमें यूरो यूरोलिथियासिस, किडनी, मूत्राशय या मूत्र मार्ग में पथरी बनने की प्रक्रिया का खतरा हो सकता है। एक वैज्ञानिक जांच के दौरान पता चला कि गोखरू में मौजूद टैनिक एसिड डायोसजेनिन डायोसजेनिन और क्वेरसेटिन तत्व यूटीआई की समस्या को न केवल ठीक कर सकते हैं, बल्कि इस समस्या से सुरक्षा भी प्रदान कर सकते हैं। दोस्तों, सेहत बनाने के लिए, एक पहलवान जैसे सेहत पाने के लिए, सेहत बनाने के लिए भी गोखरू का उपयोग किया जा सकता है, क्योंकि यह आपकी सेहत में प्रभावशाली असर दिखा सकता है। सेहत बनाने के लिए गोखरू के फायदे को ध्यान में रखते हुए किए गए एक वैज्ञानिक रिसर्च में बताया गया है कि गोखरू के अर्क का उपयोग ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को बढ़ाता है, जो शरीर की मांसपेशियों को मजबूत और शारीरिक ताकत को बढ़ाने में मदद कर सकता है। इसीलिए पहलवान लोग गोखरू का प्रयोग करते हैं। एक अन्य रिसर्च के अनुसार red blood blood cells, RBC जिसे कहते हैं दोस्तों, आरबीसी को बनाने, रक्त प्रवाह में सुधार लाने और अच्छे ऑक्सीजन प्रवाह में भी गोखरू मदद कर सकता है। दोस्तों, यह त्वचा रोगों के लिए भी फायदेमंद है। गोखरू के फायदे त्वचा को चमकदार बनाने के भी काम आ सकते हैं। दरअसल गोखरू के अर्क का इस्तेमाल कर क्रीम तैयार की जाती है, जिसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीवायरल गुण होते हैं। यह क्रीम त्वचा के लिए लाभदायक सिद्ध हो सकती है। दोस्तों, गोखरू के पौष्टिक तत्व क्या हैं ये मैं आपको बता दूं। Carbohydrate 15 gram, protein 1.3 gram, fat 0.52 gram. ये मैं 100 ग्राम की मात्रा के बारे में बता रहा हूं आपको। Vitamin C 14.2 gram, calcium 19.92 ग्राम और फ्लेवोनाइड 59 माइक्रोग्राम। अर्थात दोस्तों, गोखरू में मौजूद पौष्टिक तत्वों के संबंध में जो है बहुत सारे रिसर्च हुए हैं और उसी के आधार पर ये आप बात आपको बताई जा रही है। अब दोस्तों, गोखरू का उपयोग कैसे करें ये मैं आपको बता रहा हूँ। गोखरू के पाउडर को पानी के साथ उबालकर पिया जा सकता है। अर्थात इसका जो फल होता है, फल को सुखाकर उसका पाउडर बना लीजिए और उसे पानी के साथ उबालकर पिया जा सकता है। गोखरू के सूखे पाउडर और अदरक के पाउडर को मिलाकर एक गिलास पानी में उबाल लें और फिर इसका सेवन कर सकते हैं। गोखरू के अर्क का सेवन किया जा सकता है। अर्क का मतलब है कि उसे जो है उसका जो पांचांग है, फल, फूल, जड़, तना, पत्ती, उसको पीस करके उसका रस निकाल लीजिए। गोखरू का अर्क त्वचा पर इस्तेमाल किया जा सकता है। गोखरू के तने से काढ़ा बनाकर उसे पिया जा सकता है। गोखरू पाउडर को आप मट्ठे के साथ मिलाकर पी सकते हैं।
अब दोस्तों, क्वेश्चन ये है कि इसका सेवन हमें कब करना चाहिए। गोखरू का सेवन सुबह और शाम को करना ठीक माना जाता है। इसका सेवन करने से पहले किसी न किसी डॉक्टर की सलाह आप जरूर ले लीजिएगा। कितना सेवन करें? एक छोटा चम्मच गोखरू पाउडर को दिन में आप एक बार इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर इसका अधिक मात्रा में या डॉक्टर की सलाह के बिना सेवन किया जाए तो इसके कुछ नुकसान भी हो सकते हैं, जो इस प्रकार हैं। कुछ खास स्थितियों में यह जो है हेपेटोटॉक्सिसिटी, खराब लीवर का कारण बन सकता है। इसका अधिक सेवन टेस्टोस्टेरोन को ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ा सकता है, जो हृदय स्वास्थ्य के लिए घातक हो सकता है। महिलाओं की यौन संबंधों में रुचि कम हो सकती है। इसका गलत तरीके से किया गया सेवन न्यूरोटॉक्सिसिटी, नर्वस सिस्टम को हानि का कारण बन सकता है। इसलिए दोस्तों, किसी भी आयुर्वेदिक दवा का उपयोग करने के पहले आपको किसी न किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर से सलाह जरूर लेना चाहिए, क्योंकि वह आपकी शारीरिक क्षमता के अनुसार किसी भी दवा की जो खुराक है वो सही मात्रा में जब आपको पता चल जाएगी तो उस दवा के आपके बहुत सारे फायदे हो सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर, ऐसे ही प्रकृति के खजाने से ढूंढकर आपके लिए लाएंगे नई नई चीज़ें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय, जय हिंद।